प्रधानमंत्री Narendra Modi ने सोमवार को Denmark की प्रधानमंत्री Mette Frederiksen के साथ एक वर्चुअल समिट में हिस्सा लिया। इशारों में चीन पर निशाना साधते हुए पीएम मोदी ने कहा कि कोरोना वायरस ने दिखाया है कि किस एक स्रोत पर वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला की अधिक निर्भरता जोखिम भरा है। हम जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ आपूर्ति श्रृंखला विविधीकरण और लचीलापन के लिए काम कर रहे हैं। अन्य समान विचारधारा वाले देश इस प्रयास में शामिल हो सकते हैं।
कोविड 19 ने दिखाया है कि ग्लोबल सप्लाई चेन्स का किसी भी सिंगल सोर्स पर अत्यधिक निर्भर होना कितना रिस्की होता है। हम जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर सप्लाई चेन को डाइवर्सिफाई करना और रेजिलियंस के लिए काम कर रहे हैं। अन्य लाइक माइंडेड देश भी इस प्रयत्न में जुड़ सकते हैं। इस संदर्भ में मेरा मानना है कि हमारी वर्चुअल समिट न सिर्फ भारत Denmark संबंधों के लिए उपयोगी सिद्ध होगी, बल्कि वैश्विक चुनौतियों के प्रति भी एक साझा अप्रोच बनाने में मदद करेगी। एक बार फिर से एक्सेलेंसी, आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। अब मैं आपको अपने ओपनिंग रिमार्क्स के लिए आमंत्रित करना चाहता हूं।
प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा कि उम्मीद है कि जल्द ही कोरोना वायरस की स्थिति सुधरने के बाद हमें आपके और आपके परिवार का भारत में स्वागत करने का मौका मिलेगा। मुझे यकीन है कि आपकी बेटी को फिर से भारत आने के लिए उत्सुक होना चाहिए। Denmark की पीएम Mette Frederiksen ने कहा कि मेरे परिवार को बधाई देने के लिए बहुत धन्यवाद। मेरी बेटी एक बार फिर से भारत आना पसंद करेगी और मेरे परिवार का भी यही कहना है।
आपका विवाह हुआ, मैं इसके लिए आपको मंगलमय शुभकामनाएं देता हूं और आशा करता हूं कि कोविड 19 से उत्पन्न स्थिति सुधारने के बाद शीघ्र ही हमें आपका सपरिवार भारत में स्वागत करने का अवसर मिलेगा। मुझे विश्वास है कि आपकी बेटी ईदा फिर से भारत आने के लिए अवश्य आतुर होगी। कुछ महीने पहले फोन पर हमारी बात बहुत प्रोडक्टिव हुई थी।
हमने कई क्षेत्रों में भारत और डेनमार्क के बीच सहयोग बढ़ाने के बारे में चर्चा की थी। ये प्रसन्नता का विषय है कि आज हम इस virtual summit के माध्यम से इन इरादों को नई दिशा और गति दे रहे हैं।
विदेश मंत्रालय की ओर से जारी बयान के अनुसार द्विपक्षीय समिट से दोनों देशों के बीच परस्पर संबंध को मजबूत बनाने में मदद मिलेगी। भारत और डेनमार्क के बीच 400 साल पुराना ऐतिहासिक और करीब 70 साल पुराना राजनयिक संबंध है। करीब 5000 भारतीय पेशेवर डेनमार्क की दिग्गज कंपनियों में काम कर रहे हैं। साथ ही वहां दशकों से 20 भारतीय आईटी कंपनियां मौजूद हैं। एमईए के अनुसार दोनों देशों के द्विपक्षीय संबंध का ऐतिहासिक लिंक लोकतांत्रिक परंपराओं में समानता और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति और स्थिरता की साझा इच्छा पर आधारित है। भारत डेनमार्क के बीच वर्चुअल मीटिंग के दो अहम मुद्दे हैं। पहला, दो देशों के बीच बौद्धिक संपदा सहयोग के क्षेत्र में समझौता ज्ञापन और दूसरा, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होना।